प्रदेश के एमएसएमई मंत्री राकेश सचान ने कहा कि हथकरघा क्षेत्र में महिलाओं का बड़ा योगदान है। राज्य सरकार द्वारा वस्त्रों के उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए नई वस्त्रोद्योग नीति लागू की गई है। इसमें महिलाओं को उद्योग लगाने के लिए भूमि क्रय पर 100 प्रतिशत स्टाम्प ड्यूटी में छूट तथा विपणन और प्रोत्साहन समेत अन्य आकर्षण प्राविधान किए गए हैं। एमएसएमई मंत्री राकेश सचान ने फिक्की फ्लो लखनऊ चैप्टर द्वारा आयोजित दो दिवसीय टेक्सटाइल कॉन्क्लेव में महिला उद्यमियों को संबोधित किया। टेक्सटाइल कॉन्क्लेव का विषय बनारस था। इस अवसर पर उन्होंने तू ही जहां सॉन्ग एवं बनारसी बीट्स को लॉन्च किया। उन्होंने कहा कि यूपी को टेक्सटाइल क्षेत्र में आगे बढ़ाने के लिए पोर्ट तक सामान ले जाने पर सहायता उपलब्ध कराई जा रही है। उन्होंने कहा कि बनारस जनपद साड़ी उत्पादन में देश में सबसे आगे है। यहां पर उद्यमियों को बाहर से रेशम आयात करना पड़ रहा है। इन समस्या को देखते हुए राज्य सरकार ने 5000 टन कच्चा माल कर्नाटक सरकार के सहयोग से उद्यमियों को उपलब्ध कराने की व्यवस्था की है। साथ ही अटल बिहारी वाजपेयी विद्युत फ्लैट रेट योजना शुरू की जा रही है। इसके लिए 500 करोड़ रुपए बजट का प्राविधान किया गया है।